Welcome to Daily Fact. आज हम डिस्कस करेंगे एक Editorial, और ये जो Editorial ये The Hindu से जो है वो हमने उठाया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये मेंस के लिए। इसमें जो कंटेंट मेंशन है वो प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए हेल्प करेगा। अगर आप हमारे साथ नए जुड़े हो तो आप हमारे इनिशिएटिव को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में शेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम डिस्कस करेंगे इस Editorial का टाइटल क्या है। तो यहाँ पर कहा गया है कि road to 2047 for indianagriculture, कि भारत का जो agriculture है वो 2024 तक किस तरह का हो सकता है, या उसके रिगार्डिंग सरकार ने अभी क्या-क्या इनिशिएटिव लिए हैं, क्या-क्या जो है वो चैलेंजेस हैं, प्लस क्या जो है वो सुजेशन हो सकता है। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप सभी आज का जो ये Editorial है, यानी कि ट्वेंटी फोर्थ अगस्त 2024, इसका जो ये कंक्लूजन है इसको जो है वो अपने पास संभाल कर नोट कर, नोट करके रख लें, क्योंकि ये डायरेक्ट जो है वो आप आंसर में लिख सकते हैं। बहुत बेहतरीन जो है वो यहाँ पर कंक्लूजन जो है वो उन्होंने प्रोवाइड किया है। इंट्रोडक्शन में अगर हम बात करें तो ये क्लियर कहा गया है कि भारत जो है वो 2024 तक, बाहर 2024 से दो हज़ार सैंतालीस तक अगर भारत को जो है वो एक डेवलप्ड कंट्री बनना है तो उसमें जो है वो agriculture का जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है वो रहेगा। यानी कि हमें दो हज़ार सैंतालीस तक अगर जो है वो एक विकसित देश बनना है तो उसके लिए अभी की जीडीपी के अकॉर्डिंग हमें जो है वो सिक्स टाइम्स ग्रो करना पड़ेगा। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर अभी हम सेवन परसेंट ग्रो कर रहे हैं तो सेवन परसेंट का सिक्स टाइम मल्टीपल जो है वो हमें जो है वो ग्रो करना पड़ेगा to achieve the target of becoming a developed nation. और ऐसा करने के लिए हमें जो है वो एक कॉम्प्रहेंसिव डेवलपमेंट अप्रोच चाहिए, जिसमें जो है वो हमें agriculture पर फोकस करना पड़ेगा। स्ट्रिक्टली यहाँ पर कहा गया है कि agriculture पर जो है वो हमें स्ट्रिक्टली फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि प्लस साथ में ये भी कहा है इसके बाद कि जो हम ये बात कर रहे हैं ट्रांसफॉर्मेशन की कि हमें agriculture पर डिपेंड करना है, तो उसके लिए जो है वो हमें क्या चाहिए, सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को फॉलो करना पड़ेगा, जो कि इंश्योर करेंगी क्या लॉन्ग टर्म प्रोडक्टिविटी। अगर लॉन्ग टर्म प्रोडक्टिविटी रहती है तो कोई क्राइसिस नहीं होंगे, specially in case of famines जो है वो यहाँ पर कोई इस तरह का जो है वो चैलेंज नहीं आएगा। प्लस साथ में एनवायरमेंटल हेल्थ, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसर्न है कि हमें agriculture की ग्रोथ के साथ एनवायरनमेंट को भी प्रमोट करना है, और इसके लिए जो सरकार ने इनिशिएटिव लिया है वो है वन हेल्थ कंसेप्ट। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, वन हेल्थ कंसेप्ट। आप इसको डायरेक्ट मेंस में जो है वो मेंशन कर सकते हैं। Then इसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को अडॉप्ट करना पड़ेगा, उनको जो है वो इम्प्ल-, जो है वो यूज़ करना पड़ेगा, जिससे जो है वो पेस्ट, जो पेस्ट अटैक है वो भी कम हो, ठीक है। और साथ में हमें क्या करना पड़ेगा, इरिगेशन टेक्नोलॉजीज जो है वो हमारी उनको एडवांस्ड फॉर्म में यूज़ करना पड़ेगा, यानी कि एडवांस इरिगेशनल टेक्नोलॉजीज को जो है वो यूज़ करना पड़ेगा, टेक्निक्स को अडॉप्ट करना पड़ेगा, जैसे ड्रिप इरिगेशन, एक ड्रिप इरिगेशन और एक स्प्रिंकल सिस्टम, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोनों। तो ड्रिप इरिगेशन तो कॉमन है, सबको याद रहता है, ये स्प्रिंकल वाला जो है वो हम मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या जो है वो इंपॉर्टेंट चैलेंजेस है रिगार्डिंग द हमारी जो है वो एग्रीकल्चरल ग्रोथ से रिलेटेड, कि हमें अगर ये ट्रांसफॉर्मेशन करनी है तो उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैलेंजेस क्या है। तो सबसे पहला तो यही है कि हमारा जो वर्क फोर्स है, अगर हम बात करें तो 46%, अभी ये नए डाटा है, नए अपडेट्स है जो इसमें मेंशन किए गए हैं कि 46% जो है वो वर्क फोर्स जो है वो डायरेक्टली डिपेंड करता है एग्रीकल्चर पे। लेकिन जीडीपी शेयर की अगर हम बात करें तो वो बहुत कम है, अराउंड 18%। तो ये एक सबसे बड़ा चैलेंज है। सेकेंड चैलेंज ये आता है कि बाय 2047, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। या अगर हम बात करें जो यूनाइटेड नेशंस की जो अभी पॉपुलेशन के रिगार्डिंग जो अपडेट्स है, जो पॉपुलेशन के रिगार्डिंग प्रेडिक्शंस है, उसमें ये कहा है कि भारत जो है वो 1.5 बिलियन पॉपुलेशन वाला देश बन जाएगा 2030 तक और 2040 तक बन जाएगा 1.59 बिलियन। तो ये दोनों जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट फिगर्स हैं, इनको हम नोट कर सकते हैं मेंस के लिए। देन साथ में ये भी कहा है कि अगर इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन हो रही है तो उसके रिगार्डिंग हमें जो है वो फूड रिक्वायरमेंट को फिल करने के लिए एक सरप्लस प्रोडक्शन हमें चाहिए। थर्ड पॉइंट हमें जो यहाँ पर याद रखना है चैलेंजेस में वो आता है natural calamities like disasters, floods वगैरह हो रहे हैं, क्लाउड ब्रस्ट हो रहे हैं, जिसकी वजह से हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स और एग्रीकल्चरल क्रॉप्स दोनों को जो है वो यहाँ पर नुकसान हो रहा है। प्लस साइक्लिक जो एम्प्लॉयमेंट है वो एक चैलेंज बहुत बड़ा बना हुआ है agriculture sector से रिलेटेड कि सीजनल ही जो है वो एम्प्लॉयमेंट जो है वो यहाँ पर मिलती है। प्लस एक डिसगर्ज्ड अनएम्प्लॉयमेंट का केस भी है कि कोई लोग जो है वो चार लोग जो है वो उस काम को ऑलरेडी कर सकते हैं, फिर भी वहाँ पर आठ लोग काम कर रहे हैं, तो जो चार एक्स्ट्रा लोग हैं वो जो है वो डिसगर्ज्ड अनएम्प्लॉयमेंट जो इंक्लूड होते हैं। देन इसके बाद यहाँ पर इनिशिएटिव्स के हैं जो सरकार ने इनिशिएटिव्स लिए हैं। तो सबसे पहला जो इनिशिएटिव है वो प्रधानमंत्री, जो इसमें मेंशन किया गया है, प्रधानमंत्री किस कृषि सिंचाई योजना, जिसमें ये कहा गया है यहाँ पर जो अब डाटा अपडेट हुआ है वो जो है 78 लाख हेक्टर जो है वो ऑलमोस्ट जो है वो यहाँ पर जो है वो इस, इस जो योजना है इसके अंडर कवर्ड है। देन उसके बाद साथ में ये भी कहा है कि सस्टेनेबल वाटर मैनेजमेंट भी जो है वो यहाँ से जो है वो प्रमोट हो रही है। सेकंड है क्लाइमेट को चैलेंज करने के लिए यहाँ पर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, insurance facilities against the natural disaster, अगर फसल खराब हो जाती है, क्रॉप प्रोडक्शन उतनी एडिक्वेट नहीं रहती है या लैंड डिग्रेडेशन हो जाता है, कुछ भी केस है तो उसमें जो है वो आपको जो है वो एक, एक इंश्योरेंस फैसिलिटी भी यहाँ पर दी जा रही है। और अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर ये कहा गया है कि एनरोलमेंट जो है वो इसमें 49.5 करोड़ फार्मर्स जो है वो इसमें एनरोल कर चुके हैं। तो ये डाटा जो है वो मेंशन कर सकते हैं मेंस में। देन उसके बाद ई नाम यानी कि इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, जिसमें जो हमारा कनेक्ट जो टारगेट है कि जो पूरे देश में जो मंडी है उनको कनेक्ट करना आपस में, इससे जो है वो फार्मर्स को दो तरह से फ़ायदा हो सकता है। एक तो उन्हें जो है वो एक प्राइस अच्छा जो है वो उनके क्रॉप प्रोडक्शन का जो उनका प्राइस है उनको एक अच्छा मिलेगा, साथ में ट्रांसपेरेंसी सिस्टम में रहेगी। देन उसका अदर इनिशिएटिव्स में अगर हम बात करें जो सरकार ने लिया है वो है यहाँ पर कि सब्सिडीज़ बोथ प्रोडक्शन के लिए, ठीक है, एक तो फूड और फर्टिलाइजर्स दोनों के लिए जो है वो सरकार सब्सिडीज प्रोवाइड कर रही है, साथ में रिसर्च एक्टिविटीज़ के लिए भी सब्सिडी जो है वो सरकार यहाँ पे जो है वो प्रोवाइड कर रही है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना जिसमें जो है वो 6000 जो है वो साल में तीन इंस्टॉलमेंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के थ्रू जो है वो फार्मर्स को दिए जाएंगे। सिक्स स्कीम जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये स्कीम इंक्लूड होती है सॉयल हेल्थ कार्ड में। सॉयल हेल्थ कार्ड जो है वो सरकार ने डिस्ट्रीब्यूट किए हैं और around 23 crore soil health card जो है वो सरकार ने जो है वो किसानों में डिस्ट्रीब्यूट किए, जिससे दो काम हो रहे हैं। एक तो प्रोडक्शन लेवल इंक्रीज होगा, प्लस साथ में जो सॉइल की फर्टिलिटी है, सॉइल की जो हेल्थ है, उस पर भी जो है वो ध्यान दिया जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टारगेट है जो सरकार ने लॉन्च किया है। देन इसके बाद इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस, यानी कि हमने जो हमारे चैलेंजेस है एग्रीकल्चर से रिलेटेड उसे जो है वो इंटरनेशनल बनाया। जैसे कि हमने ये भारत सरकार ने 2023 को यूनाइटेड नेशंस में एक ये जो है वो इनिशिएटिव रखा कि दो जो आपका 2023 है उसको international year of millets declare किया जाए, और same as it is declare भी किया गया। तो इससे न्यूट्रिशनल वैल्यू और फार्मर्स की इनकम दोनों पर जो है वो फोकस किया गया। इसके बाद एट्थ पॉइंट यहाँ पर आता है एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, जिसमें जो है वो एक बेहतरीन एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए फंड जो है वो प्रोवाइड किया है और वन लाख करोड़ की फाइनेंशियल जो है वो फैसिलिटी जो है वो इस फंड के अंडर जो है वो प्रोवाइड की जाएगी फार्मर्स को। नेक्स्ट उसके बाद आता है कि ड्रफ को रिसाइड करने के लिए यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है स्वामित्व स्कीम, यानी कि ड्रोन फैसिलिटी। ये ड्रोन्स की जो है वो एक मॉडर्न एप्लीकेशन है जिसमें ड्रोन्स, जैसे यूक्रेन में ड्रोन्स जो है वो arms as a arm use हो रहे हैं, ठीक है, और मिलिट्री इक्विपमेंट की तरह काम कर रहे हैं और रशिया के ऊपर अटैक किए जा रहे हैं। लेकिन हमने ये कहा कि हम ड्रोन्स का पीसफुल यूज़ करेंगे, हम उनको एग्रीकल्चर में इम्प्लीमेंट करेंगे, जिससे सर्वेलेंस होगा, एग्रीकल्चर पूरा का पूरा मैनेजमेंट होगा। अगर आपको अपनी क्रॉप्स पर जो है वो किसी तरह का जो है वो पेस्ट या फिर इन जो वो क्या, क्या कहते हैं केमिकल्स वगैरह जो है वो कुछ भी अगर वो करने हैं तो उसमें जो है वो आपको यहाँ पर हेल्प मिलेगी ड्रोन्स के थ्रू। सर्वेलेंस को प्रमोट किया जाएगा, मेन टारगेट है। और ड्रोन दीदी इनिशिएटिव भी है, इवन लाइक ड्रोन्स के थ्रू जो है वो हम वुमेन एम्पावरमेंट को भी प्रमोट कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है वो ट्रेनिंग कैंप्स भी जो है वो ड्रोन्स को यूज़ करने के लिए जो है वो सरकार जो है वो चला रही है और चलाएगी इन फ्यूचर भी। तो ये इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स है। देन उसके बाद बजटरी एलोकेशन की अगर हम बात करें तो 20 लाख करोड़ जो है वो एनुअली बजट में जो है वो agriculture sector को दिएँगे। देन हम बात करते हैं इसकी कंक्लूजन की। तो कंक्लूजन कुछ इस तरह से है कि रोड टू 4047 यानी कि हमने बात किया 2047 तक का जो हमारा टारगेट है, ये बोथ चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज देता है भारत के agriculture को। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, by embracing sustainable practices, leveraging technological innovation and implementing strategies, strategic innovation, strategic innovatives, India can enhance farmer income, meet the food demands of its growing population and achieve inclusive sustainable development. हम इसमें साथ में ऐड कर सकते हैं एस डी जीज़ को भी, कि हमें जो है वो एस डी जीज़ 1 2 जो कि ज़ीरो हंगर, पॉवर्टी या फिर विलेज इकोनॉमी या इंडस्ट्री, इन सबको अगर ग्रो करना है तो agriculture जो है वो एज अ प्राइमरी सेक्टर उन सब के लिए रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है। तो ये सभी पॉइंट्स को जो है वो हम प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए जो है वो लर्न कर सकते हैं। आई होप ये इनिशिएटिव आपको अच्छा लगा हो। Please support, share and subscribe Daily Fact. Thank you for today.